दोस्तों, मार्केट में और एक 32 इंच का universal LED TV का Motherboard आ चुका है, जिसके अंदर अनोखा प्रॉब्लम है कुछ, जो कि मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। और ये जो 32 इंच का LED TV universal motherboard नया नया हमारे पास आके पहुंचा है, इसके अंदर फाइव टाइप्स का अलग अलग गेम्स है, जो कि सभी टेक्नीशियन को लिए इस वीडियो को देखना बहुत ही ज़रूरी है। और अगर आपके पास किसी भी साइज़ का LED TV है तो भी आपको इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना चाहिए। जल्दी से मैं इस Motherboard को बॉक्स के अंदर से बाहर निकालता हूं और दिखाता हूं कि इसके अंदर का जो Motherboard है उसका नंबर क्या है। तो हमारे इस Motherboard के साथ एक रिमोट भी मिल जाती है, जो कि universal टाइप का होता है, जो कि सभी एक universal Motherboard के साथ मिलती है। जब भी हम इस Motherboard को बाहर निकल रहा हूं, आप यहाँ पे देखिए इस Motherboard का जो नंबर है यहाँ पे मेंशन करा हुआ है, जिसका नंबर है R U one zero dot eight one six A. और इस Motherboard के ऊपर पहला वीडियो मैं ही डाल रहा हूँ यूट्यूब पे ऊपर, जो कि इस वीडियो के अंदर सारे जानकारी देने वाला हूँ इस Motherboard को लेकर। आपको इस Motherboard को के पैनल के साथ कनेक्ट करके भी दिखाऊंगा कि इसका जो इंटरफेस है और इसके अंदर कौन-कौन सा गेम्स है, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले हम जान लेंगे कि ये Motherboard आप किस किस साइज़ के tv के अंदर लगा सकते हो। सबसे पहली बात है कि ये Motherboard स्पेशली बनाया गया है हमारे 32 इंच LED TV के लिए। अगर आप इस Motherboard को 40 इंच tv में लगाना चाहते हो या 24 इंच tv में लगाना चाहते हो तो ये तो लग जाएगा, पिक्चर भी आ जाएगा, लेकिन इसका जो बैकलाइट है, इस बैकलाइट के अंदर इशू होंगे। तो वो कैसे आपको पता चलेगा, नीचे आप देखिए एक स्टिकर लगा हुआ है और इस स्टिकर के ऊपर कुछ चीज़ें लिखी हुई है कि इसका जो बैकलाइट का वोल्टेज है 35 से लेकर 65 वोल्टेज तक ये लोड ले सकती है। इससे थोड़ा बहुत कम ज़्यादा चल जाएंगे, लेकिन अगर आपके tv के अंदर 90 वोल्ट यानी 110 वोल्ट, 80 वोल्ट, 90 वोल्ट के आसपास वोल्टेज ले रहा है तो ये Motherboard आपके लिए नहीं है। खास करके जो हमारा 32 इंच LED TV होता है उसके अंदर जो बैकलाइट लगे होते हैं उसका जो मैक्सिमम लोड है 65 के नीचे ही होता है, मतलब उसके आसपास ही होते हैं। तो इसीलिए इस Motherboard का जो आउटपुट वोल्टेज रखा हुआ है बैकलाइट के लिए ये 65 रखा गया है। उसके बाद अगर हम बात करें इसका जो Motherboard कंट्रोलिंग सिस्टम है ये कितने लोड ले सकती है, जो पावर सप्लाई सेक्शन है दोस्तों ये 65 वाट तक ये लोड ले सकती है। तो ये हो गई हमारे इस Motherboard के बारे में थोड़ा सा टेक्निकल जानकारी। अब इसके बारे में और थोड़ा सा जानकारी मैं आपको दे देता हूँ कि ये इस Motherboard को अगर आप किसी भी tv के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हो तो इसके लिए आपको कोई भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस बॉक्स के ऊपर लिखा भी हुआ है साफ साफ, no need to install any software, यानी कि अगर आप इस Motherboard को किसी एच डी tv में इंस्टॉल कर रहे हो तो भी आपको सॉफ्टवेयर डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसको किसी फुल एच डी tv में डाल रहे हो तो भी आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। इसके जो रिमोट मिलती है, इस रिमोट के अंदर कोड को प्रेस करने के बाद हमारा ये Motherboard के अंदर रेजुलेशन सेट हो जाती है। मैं आपको रेजुलेशन सेट करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इस Motherboard को आपको टेस्ट करके दिखाता हूं कि आखिर ये हमारा Motherboard किस तरीके से दिखेंगे tv में लगाने के बाद। तो इसके लिए मैं आपने जो छोटा सा ये पैनल है जो कि मैं लैपटॉप से निकाला हूँ, इस लैपटॉप पैनल को मैं इसके अंदर इंस्टॉल करके आपको इसका इंटरफेस वगैरह सब कुछ दिखाऊंगा। तो अगर आप इस Motherboard का इंटरफेस देखना चाहते हो तो जल्दी से जो इस वीडियो के नीचे रेड बटन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए जल्दी से मैं इस Motherboard को इसके साथ कनेक्शन कर लेता हूँ। सिंपल सा बात है दोस्तों, ये हमारा पैनल 3.3 वोल्ट का है, लेकिन हमारा ये Motherboard 5 वोल्ट और 12 वोल्ट में चलती है। यहाँ पे एक जंपर दिया गया है, अगर आपके पास 5 वोल्ट का पैनल है तो ये, ये जो जंपर है इसको उठा के आपको 5 वोल्ट पर सेट करना होगा, लेकिन ये जो डिफ़ॉल्ट जो आती है 12 वोल्ट पर सेट करने करके आती है। लेकिन हमारा ये पैनल 3.3 वोल्ट का है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक बाक कन्वर्टर लगाया हूँ। तो इस बाक कन्वर्टर के हम यहाँ पे लगाएंगे, ये जो जैक है ये 12 वोल्ट का जैक है यहाँ पे, तो इसका जो पॉजिटिव साइड इधर है, तो हम इस पॉजिटिव साइड को देखते हुए इस जैक को मैंने यहाँ पे लगा दिया हूँ। और उसके बाद हम एल बी डी एस केबल को यहाँ पे लगा दूंगा। और एल बी डी एस केबल को लगाने के बाद मैं इसके अंदर पावर सप्लाई दूंगा, एसी पावर सप्लाई इसको ऑन करने के लिए। उससे पहले एक सेंसर भी मैं लगा देता हूँ इसके अंदर रिमोट कंट्रोल से काम करने के लिए। तो अब हमारा ये कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है इस पैनल के साथ। तो थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ और आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। चलिए Motherboard को मैं इस जगह पर रखता हूँ और पैनल को मैं इस जगह पर रखता हूँ ताकि आप लोगों को सारे चीज़ क्लियर कट देखने को मिले। तो अब मैं इसके अंदर पावर देने जा रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने इस board के अंदर पावर सप्लाई दे दिया हूँ। आपको कहाँ पे दिखने के मिलेंगे, यहाँ पे देखिए अभी ये रेड इंडिकेटर जल रहा है यहाँ पे, यानी कि हमारे इस Motherboard के अंदर पावर सप्लाई आ चुका है। तो अब मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। इसके लिए मैं इस रिमोट को इस्तेमाल करने वाला हूँ। यहाँ पर सिंपली मैंने प्रेस करा और प्रेस करने के बाद हमारे स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और अभी डिस्प्ले पर भी हमें पिक्चर दिखाई देने लगेगा। ये देखिए हमें डिस्प्ले पर पिक्चर आ चुका है, आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रीन स्क्रीन दिख रहा है। अभी ये देख सकते हो अभी गेम मोड पे इसको सेट करा हुआ है, इसीलिए हमें यहाँ पे OSD game दिखा रहा है। तो मैं आपको सबसे पहले दिखाना चाहूँगा कि इस Motherboard का सर्विस मेनू क्या है। तो इस Motherboard का सर्विस मेनू जो है कुछ अलग टाइप का है। तो इसका सर्विस मेनू ओपन करने के लिए आपको प्रेस करना होगा इनपुट 1150, जो कि बहुत ही अनोखा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए सारे जो सेटिंग्स है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और ये जो पॉइंट मैं आप लोगों को अभी बताया कि इसका सर्विस मेनू कोड है, आपको इंटरनेट पे कहीं पे नहीं मिलेंगे आज के डेट पर। हम ही आप लोगों को पहली बार ऑनलाइन पे दे रहा हूँ इसका सर्विस मेनू कोड 1150 हो गया इसका। उसके बाद अगर हम इसकी बात करें रेजुलेशन की, इसका रेजुलेशन सेट करने के लिए आपको प्रेस करना होगा इनपुट 05431 HD के लिए, और अगर फुल HD की बात करें तो इनपुट प्लस 05432 आपको प्रेस करना पड़ेगा। अभी हमारे इस पैनल पर जो नॉन एच डी तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ रेजुलेशन वाला पैनल है, इसलिए हमने इसके अंदर जो कोड प्रेस करके रखा हूँ zero five input plus zero five four three one, और ये डिफॉल्ट सेट होकर आती है हमारे इस Motherboard के अंदर। और अगर आप इसका Software download करना चाहते हो तो आपको हमारे website W W W dot dipelectronicslab.com पर मिल जाएंगे। मैंने इस वर्किंग कंडीशन board के अंदर से सॉफ्टवेयर को कॉपी करके हमारे वेबसाइट पर डाल के रखा हूँ। तीन सॉफ्टवेयर, एक सॉफ्टवेयर तो आपको रिमोट कोड वाला मिल जाएंगे, दूसरे सॉफ्टवेयर आपको तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ रेजोल्यूशन वाला मिल जाएंगे और तीसरा जो सॉफ्टवेयर आपको उन्नीस बीस दस अस्सी वाला रेजोल्यूशन मिल जाएंगे। तो आप तीनों में से कोई भी अगर सॉफ्टवेयर आपको जरूरत हो तो आप हमारे वेबसाइट से डाउनलोड करके अपने tv के अंदर या Motherboard के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये हो गया दोस्तों सर्विस मेनू कोड। और आपको जो है इसका एक बार रेजोल्यूशन मैच करके भी दिखा देता हूँ। तो इसका रेजोल्यूशन मैच करने के लिए मैं इसको एग्जिट करने के बाद इनपुट zero five four three one ये हमारा नॉन एच डी के लिए हो गया। देखिए अभी ये स्टैंड बाय में मोड में चला गया और आपने यहाँ पे स्टैंड बाय से रिलीज भी हो चुका है, यानी कि हमारा जो रेजोल्यूशन कोड जो है वो अच्छे तरीके से काम कर रहा है। अभी देखिए ये नॉन एच डी में हो गया हमारा रेजोल्यूशन सेट। उसके बाद मैं आपको इसके अंदर मेनू के अंदर क्या क्या जो चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगे। देखिए ये tv है, ये भी वन है, ये भी टू है, H D M I one, H D M I two, P C media और नीचे गेम्स है। और इसके अंदर कौन कौन सा गेम्स है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर यहाँ पे देखिए इनपुट को प्रेस करने के बाद नीचे पाँच नंबर पे जो पॉइंट है इसके अंदर आपको पांच अलग अलग टाइप का गेम्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, सबसे पहले बॉक्समैन, उसके बाद बाकी जो गेम्स है उसका नाम लिखा हुआ है। तो एक बार मैं आपको एक गेम को चालू करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये गेम। तो अगर आप किसी भी 32 इंच tv के अंदर Motherboard को रिप्लेसमेंट कर रहे हो तो इससे अच्छा Motherboard अभी तक मार्केट में नहीं मिलेंगे, जिसके अंदर आपको फाइव टाइप्स का गेम भी देखने को मिल जाती है। और कुछ दिन पहले सेम इसी टाइप का एक 24 इंच कॉम्बो Motherboard आया था। अभी हमारे पास दो पीस अवेलेबल है, लेकिन हमने बहुत सारे मंगवाया था तो वो भी हमारे पास अवेलेबल है दोस्तों। अब बात आती है दोस्तों कि आपको ये Motherboard कहाँ से मिलेंगे, ये बहुत ही बड़ी चीज़ हो जाती है। बहुत सारे लोग आपने देखा होगा कि यूट्यूब पर वीडियो तो बनाते हैं और जिस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाते हैं वो कहाँ से मिलेंगे आपको, उसका रेफरेंस नहीं देता है, और देता भी है तो उसका जो रेट से बहुत ही ज़्यादा हाई होती है। जैसे कि मैं अगर आप बात करूं कि हमारे पास जो एंड्रॉयड Motherboard होती है you eleven type का, ये एंड्रॉयड you eleven type का Motherboard अगर आप किसी दूसरे साइड से लेके मतलब लेने जाओगे तो लगभग आपको तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार के आसपास आपको इसका प्राइस देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर हमारे वेबसाइट पर इस you eleven type का Motherboard की अगर आप प्राइस देखने जाओगे या खरीदने जाओगे तो उससे भी बहुत ही कम कीमत में आपको मिल जाएंगे। ठीक उसी प्रकार से अगर आपको ये Motherboard ज़रूरत है तो आप हमारे online store Deep electronics lab shop dot in पे जाके परचेस कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। उसके अलावा भी आप अगर डायरेक्टली गूगल पर जाके सर्च करोगे Deep electronics lab online store, वहाँ पर भी आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर का लिंक मिल जाएंगे और वहाँ से आप डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हो इस Motherboard को। तो हमारे पास लिमिटेड क्वांटिटी में ये हमारा Motherboard अवेलेबल है। अगर किसी को भी ज़रूरत है आज के डेट पे तो जाके आप ऑर्डर कर सकते हो, नहीं तो पता नहीं कब ये ख़त्म हो जाएंगे, आउट ऑफ स्टॉक हो जाएंगे।
तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपके मन में कुछ भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल है तो भी आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो, जल्दी आपको कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और हो सके तो अगर ऐसा टॉपिक हुआ तो उसके ऊपर मैं वीडियो भी बना दूंगा। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वालों दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.